कि नमस्कार किसान भाईयो आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल किसान ओफिस में स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं मक्के में लगने ओले तना छदक के बारे में यहां कीट की इस तरह से मक्के को नुक्सान पहुचाता है और इस कीट का क्या लक्षन है और यह दिख किसने में कैसे होता है तथा इसको हम की स्थरा से नियंतरण कर सके इसके बारे आपको बहुत इस अंचीव में बताना बताऊंगा वीडियो को अंतक देखे और जो किसान भाई हमारे चैनल नया है वीडियो को सब्क्राइब जरू करे और बेल आइकन बटन को दबा दे ताक कि हमारे दौरा जो भी वीडियो इस चैनल लो अप्लोड किया जाए आप तक पहुंच सकें कि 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 किसान भाई के आये हुए हैं देख पार है आप चारो और मक्का लगा हुआ है प्रंतु इनके दौरा बता गया था इनके खेत में कीट का प्रकूर चालू हो गया है उसी को इसकी और देख पारे इसमें कि इसमें लग चुका है आप लोग मता है कि को अथ ही moos ai तरह में न सबसे पहले जो लंग से बस्ता है पार खेरखन कोना मख दञए पजिआ हुआ है g A चीलो पाटेलस है जो इंसेक्ट होता है इसका माधा माधा दिखने में इसका सलब होता है इसका माधा जो दिखने बहुत गंदा दिखता है और धूरा रंगा होता है और यहां गुच्छों में अंडे देता है पुल 200-300 अंडा देती है इसके बाद यह जो अंडा होता है यह दो से तीन दिन में हैच हो जाता है फूर जाता है उसमें से छोटे-छोटे दूंग सूख्ष में कैटरपिलर निकलता है निकलने के बाद वो क्या करता है पत्यू को जाए शबत आप देख पा रहे हैं पूर आप है एक खाता है और धीरी दीरी बढ़ता ही बढ़ता है इस ट्रीम को ही होल कर जाए ह ais कृढ कर देख और यहां मक्य लें पत्ती को खुरुच-खुरुच के खाता है फिर बढ़ के तना को चिता गरता है और इस तरह से पाखलों को नुक्सान पहुंचाता है इसका पैचान कर लिजिए और यही इल्ली बढ़ के पीउपा में बदल जाता है और पीउपा से करने के लिए कुछ राषानिक द्याव के बारे आपको बताना चाहूंगा उससे पर हम बताओं कि यहाँ फसलों में लंबे समय तक कैसे रहता है यहां जो कीट होता है आपको देखे हैं जो कैटरपिलर है यह लगभख 15-20 दिन तक मक्के के पौधा को नुक्सान हो जाएगा और उसको खाएगा खाने के बाद बढ़ेगा बढ़ने के बाद अपने सरीर से ही कुछ राषानिक पदार्तों से अपने सरीर को ठक लेता है ठकने गवाद जिसको हम बोलते हैं प्यूपा और यहां प्यूपा लगभख 7-14 दिन मिट्टी में पढ़े रहता है और उसमें से प्रकार पूरा जीवन चक्र चलता है और जब तक खेट में रहेगा तब तक नुसान पहुंचाते रहेगा किसान भाई सभाया आप सभी को हम बताऊंगा इसमें कीन-कीन दवा का प्रयोग करके इसको नियंतरन करशके यह जो दवा हम लोग पारिफास प्लास आपको इसको नोट करना है क्लोर पारिफास 50% एवंग साइपर में 35% भले कंपनी कोई भी कंपनी इसमें देख पार है जो दवा है यह हमला 550 आपको जरूरी नहीं कि इसी दवा को लेना है लेकिन केमिकल जरूर देख लिएगा क्लोर पारिफास प्लस 5% प्लेफ में इस्प्रे करना है और इस्प्रे करने से पहले किसान अपने आपको श्रचीत रखें और साधानी को बढ़ते इसके बद हम दूसरा दौब बताएंगे जिसमें दिया हुआ है आइअ अग्यार मैं के सिम पाने है इसको देखेंकर इसका इस्प्रेक्षरा करना है इस्के इससार को सबस्तिक करने से इसके इससाब मुलीए प Laden को हमें जरूर पताएंगे दवा बनाती है आपको company नहीं देखना है आपको देखना है पुरूपेश्च प्रतिशत प्लस साइपरमेथ्रिन पास चार परतिशत आपको देखना है दाशानीक नाम भले company कोई भी हो इसके बाद किसान भाई वह देखिया है किर्शी वाग से दिया हुआ किसानों को दवा था हमने किसान भाई से लेकर आया है इसका नाम है कोंभी 505 इसमें लिखा है को लोड़ पारिफस 50 प्रतिशत प्लस साइपर मेत्रिन इसको भी 40 मेर परती टंकी हिसाब से मिला के स्प्रे में मिला कर इस्प्रे करना है इसके बाद आपको दवावर मिलेगा लेम्डो साइलोहत्रिन पाच प्रतिशत इसको आपको यह 100 मेल का है इसमें लगभग दो टंकी हमको इस पर टंकी इस पर करने के लिए बनाना है मतलब 50 मेल एक टंकी मेल इसके बाद किसान भाईओ एक दो और है जो की महेंगा पड़ता है इसमें भी लेम्डा सालेवत्रिन है उसके साथ क्लोरें ट्रेव प्रोल दिया हुआ है दोनों का कॉंबिनेशन से दवा पत्यार के कंपनी द्वारा आप इसको चेक कर लिजिएगा मैं जिन जिन राशानिक नाम बताया हूं दवाव का उसको आप नोट कर लिजिएगा चाहिए मेरे वीडियो को डिस्क्रोशन में रहेगा उसके नुसरा आप मार्केट में जाके दवा को खरिच सकते हैं और फिर